पशुपालन मंत्री ने खंडवा पहुच कर श्री गणेश गोशाला में गौपू जनकर गोगास्ट बनाने की मशीन का उद्गाटन किया आपको बता दे कि प्रदेश भर की चुनिंदा गोशालां में ही गाय के गोबर से गोगास्ट बनाने की मशीन लगी हुई है जिनमें अब खंडवा की श्री गणेश गोशाला भी शामिल हो गई है लंबे समय से गोशाला समीती द्वारा गोगास्ट निर्मान यूनीट लगाने के प्रियास किये जा रहे थे जिसकी शुरुआत हो गई है इस यूनीट से तयार होने वाले गोगास्ट को लेकर प्रदेश के पशुपालन मंतरी प्रेम सी पतेल ने बताया कि गोशाला में र प्रेम सिंग पतेल जी का संकल्प कि हम मद्द प्रदेश में मद्द प्रदेश जहां एक और लगवक 30% वन हमारे मद्द प्रदेश में और बहुत बड़ी आबादी हमारी ट्राइबल की है और निश्चिती इस गड़ी में हमारे एसरसिय प्रदानमंत्री मानि नरेध मोधी जी ने प्रत्य गड़गर उजिवला गेंश गड़ा मद्यां से घंश कनेक्सन देने का काम करा था कि प्रत्य वset घर में लगडी के बड़ाए गेंश का कारियों के साथ अनेक उसके उपयोग होंगे जिससे बड़ी संक्या में लकडी का कहीं ना कहीं जो दुरुपयोग होता वो रुकेगा मैं इसके लिए बहुत-बहुत बधाई देता हूं हमारे ससी मुक्यमंत्री जी को जो रात दिन इस हेतु प्रयास कर रहा है और इस कड़ी में लगबग गो सेवा के छेत में प्रतेक बलाक में आज तारिक तक लगबग तीन से पांच गो सालाओं का निर्मान हो चुका है और इसी प्रकार गो उतपात का भी जादा से यादा उपयोग तो इसका प्रयास भी हमारे मुक्यमंत्री जी कर रहा है और इसी कड़ी में में बताना चाहता हूं कि हमारे प्रदेश में गोआब यहरन्ट और इस प्रकार के तमाम वो कार है जिस माद्याम से हम हमारे धर्म की और, हमारे संस्कारों की और, गो सेवा की और बढ़ सके इस प्रकार के प्रयास हमारी सरकार द्वारा किये जा रहा है हेलो फ्रेंड्स आप देख रहे हैं हमारा चैनल SW24 News हमारे सारे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और पास में लगे बेल आइकोन को दबाना बिल्कुल भी न भूलें